हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल familysharma पे बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो आपने अगर इस वीडियो को थंबनेल देख के स्टार्ट किया है कि आपको पढ़ना है ntpc के लिए science से रिलेटेड क्वेश्चन, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें 30 क्वेश्चंस होंगे आपके लिए, जो 1000 क्वेश्चन के जीव विज्ञान की सीरीज चल रही है। आपको सही पढ़ने का मैं तरीका बता देता हूँ। आपने अभी तक जितना भी science पढ़ा है आप उसको रिवाइज करते रहिए, साथ में आपको एमसीक्यू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर 30 क्वेश्चन आप केवल science में याद कर रहे हैं डेली हर टॉपिक से रिलेटेड, तो पहले उन 3 क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, उनको लर्न कर लीजिए, जो उसमें से कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन आपको आते होंगे। हो सकता है 5 से 10 ही क्वेश्चन आपको आते हों, उन्हें आप पढ़िए। जैसे ही नेक्स्ट डे अब मेरा नया वीडियो आता है या फिर आप फिर से कहीं और से पढ़ते हैं, तो प्लीज़ पहले पूरा पिछला रिवाइज़ किया करिए। उसके बाद आपको 5 से 10 मिनट का समय लगेगा मात्र कुछ रिवाइज करने में। आपके पास जब 1000 क्वेश्चन हो जाएंगे तो आप इसी तरीके से फ्लो में चलते रहेंगे। वो 1000 क्वेश्चन आपको अगर याद हैं तो आप एग्ज़ाम में काफ़ी क्वेश्चंस देख के ही सॉल्व कर पाएंगे। तो इस वीडियो में हम करेंगे 91 से लेके 120 क्वेश्चन। तो देखते हैं आपको 30 क्वेश्चन में कितने आते हैं। पूरा वीडियो देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। चलिए, पहला क्वेश्चन है कि पराग ज्वर निम्नलिखित में से किसका लक्षण है। अब आपको पता होना चाहिए पराग ज्वर होता क्या है। देखिए, पराग ज्वर होता है कि जब मनुष्य क्या होता है, पौधों के संपर्क में आता है, उनके पराग कण के संपर्क में आता है और नाक के द्वारा क्या होता है, उनके पराग कण को सूंघ लेता है, तो उसके जो नाक के छेद होते हैं उनमें खुजली होने लगती है, आंखों से आंसू आने लगते हैं, छींकें आने लगती हैं, तो इसे पराग ज्वर बोलते हैं। तो ये एक प्रकार की एलर्जी है। इसका राइट आंसर होगा option number 2 allergy. Next question है, निम्नलिखित में से कृषि की उस शाखा को क्या कहा जाता है जो पालतू पशुओं के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य तथा प्रजनन से संबंधित है। तो सिंपल सा क्वेश्चन, इसको बताने की ज़रूरत नहीं, इसमें कोई डिटेल नहीं है। इस पूरी पद्धति को यह जो संबंधित होती है वो पशुपालन से संबंधित होती है। ऑप्शन नंबर 4 इसका होगा। एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस बीमारी से जुड़े हुए हैं? एडवर्ड जेनर वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है परीक्षा में और आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर होगा चेचक, आपको आता भी होगा। संयुक्त पड़ वाला पौधा होता है। देखिए, जो संयुक्त पड़ वाला पौधा होता है वो आपका नारियल होता है। नारियल संयुक्त पड़ वाला पौधा है। यह एक बहुवर्षीय एवं एक बीजपत्री पौधा है। इसका तना लंबा एवं शाखा रहित होता है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? सभी को पता होगा, फेमस क्वेश्चन है, विलियम हार्वे जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं है? देखिए पेप्सिन, रेनिन और एमिलाप्सिन, ये तीन एंजाइम जो आपके पास लिखे हैं ये आपके एंजाइम है और पाचन एंजाइम है। लेकिन जो इंसुलिन है, इंसुलिन कोई एंजाइम नहीं है, इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है। तो राइट आंसर इसका होगा option number three. Next question है, विकास का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? देखिए विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया था। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद होना चाहिए। <coughs> सॉरी, मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो जो मानव शरीर होता है उसमें जो जांघ होती है, जो फीमर हड्डी पाई जाती है वो सबसे लंबी होती है। तो इसका राइट आंसर होगा option number two. Next question पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? सभी को पता होगा ऑप्शन नंबर टू ही है, सोयाबीन, इसमें चालीस प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। इसका राइट आंसर होगा option number two. Next question है, निमोनिया का नया रूप सार्स निम्नलिखित में से किस देश से जुड़ा हुआ है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। निमोनिया का नया रूप सार्स जो है, एस ए आर एस, जो सार्स है वो कहाँ से जुड़ा हुआ है? चीन से शुरू हुआ है। निमोनिया अगर मैं बात करूँ तो फेफड़े का एक रोग होता है, इसका जीवाणु का बहुत सारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जीवाणु से ये होता है। इसके जीवाणु का नाम होता है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, इसे याद रखिएगा, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी इसके जीवाणु का नाम होता है। इसमें रोगी को ठंड लगकर बुखार आता है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट एक शब्द आ रहा है सार्स। इस सार्स का अगर फुल फॉर्म मैं आपको बताऊं तो इसका फुल फॉर्म होता है सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये पूछा जाता है ए का मतलब यहाँ पे क्या है तो एक्यूट है, आर का मतलब क्या है तो रिस्पिरेटरी है, एस का मतलब सिंड्रोम है और इस एस का मतलब क्या है सीवियर है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। मानव में कशेरुकों की कुल संख्या होती है, तो मानव में कशेरुकों की कुल संख्या जो होती है वो तैंतीस होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन की मात्रा प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो प्रतिशत मात्रा 65% होती है। इसके पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने कई बार इसे देखा है। नवजात शिशु को बीसीजी का टीका कब लगाया जाना चाहिए? पहले तो आपको पता होना चाहिए बीसीजी का मतलब क्या होता है। बीसीजी का मतलब होता है बैसिलस कालमेट ग्यूरिन, ठीक है। और ये जो होता है तपेदिक व टीबी के बचाव के लिए शिशु को जन्म के तत्काल बाद लगा देना चाहिए, लेकिन अगर तत्काल बाद नहीं लगा देते हैं तो 12 महीने तक लगा देना चाहिए। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा तो इसका प्रभाव कम होता जाएगा टीके का।
और अगर 12 महीने हो जाते हैं उसके बाद अगर आप ये टीका लगाते हैं तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। घोड़े एवं गधे से पैदा जानवर की संकर जात को क्या कहते हैं? अब कहने का मतलब है अगर एक घोड़ा है या फिर गधी है या गधा है फिर घोड़ी है, इनके आपस में जानवर के संकर जात जो होती है उसे हम खच्चर कहते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोमा निम्नलिखित में से किसका एक रोग है? इसको बताने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। ग्लाइकोमा एक नेत्र का रोग है, option number four. Next question क्या है, वाटर टैंकों में शैवाल को नष्ट करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले रसायन को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो वाटर टैंकों में जो शैवाल होते हैं उनको नष्ट करने के लिए कॉपर सल्फेट का यूज करते हैं। Most important question number first. Next question देख लेते हैं, मानव में गुर्दे का रोग किसके प्रदूषण से होता है? तो जो मानव होता है उसमें जो गुर्दे का रोग होता है वो कैडमियम के प्रदूषण से होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्नलिखित पदार्थों में किसकी कमी के कारण होता है? सभी को पता होगा, गर्मी भी चल रही है, आप कई बार सुनते होंगे लोगों के द्वारा पानी पीते रहिए वरना डिहाइड्रेट हो जाएगी बॉडी। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा आर्थर कोर्नबर्ग। इसका राइट आंसर है आर्थर कोर्नबर्ग, इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है? तो कवक द्रव्य जो होते हैं, कवक द्रव्य की सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है। Right answer option number two. Next question है, जंभाई आती है। जंभाई क्यों आती है? जो फेफड़े होते हैं या जो रक्त होता है उससे रिलेटेड है ये। रक्त में जब सी ओ टू की अधिक सांद्रता हो जाती है तो उसी की वजह से जंभाई आती है। Right answer option number first. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से वह प्राणी कौन सा है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप रियल बताइएगा, क्या आपको ये क्वेश्चन पता है? बताइएगा ज़रूर। तो इसका सही आंसर होगा स्टार फिश, इसका करेक्ट आंसर होगा। स्टार फिश जो होती है वो एकाइनोडर्मेटा फाइलम का सामूहिक और मुक्त जीवी समुद्री जीव है। स्टार फिश का स्नायु तंत्र होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता है। Most important question option number two. Next question देखिए, रक्त स्कंदन में सहायक विटामिन होता है। कई बार क्वेश्चन आया है, सिंपल सा क्वेश्चन है, विटामिन के से रिलेटेड है। अगला बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा घटक मूत्र अपसामान्य घटक है? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो मूत्र का अपसामान्य जो घटक है वो कीटोन निकाय है। कीटोन निकाय रिलेटेड नहीं है मूत्र से, आपको पता होना चाहिए मूत्र से रिलेटेड नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिरक्षा पैदा करती है?
निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिरक्षा पैदा करती है? तो लसीकाणु या लिम्बोसाइट जो होती है, लसीकाणु या लिम्फोसाइट जो होती है, लसिका एक रंगहीन द्रव है जिसमें लाल रुधिर कणिकाएं और प्लेटलेट्स नहीं होती हैं। लसिका में मौजूद एक वक्त चीज़ होती है लिम्फोसाइट्स, रोगाणुओं जैसे जीवाणुओं का भक्षण कर उन्हें नष्ट कर संक्रमण से हमारी सुरक्षा करते हैं। तो राइट आंसर होगा option number four. Next question देखते हैं, रक्त स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन। अब यहाँ पे फिर से वही क्वेश्चन पूछ दिया गया, सिंपल सा क्वेश्चन है, रिपीटेड है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर। बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं। अब ये देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं का आकार क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। लाल रुधिर कणिकाओं में इरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है, जो लाल रुधिर कणिकाएँ होती हैं उनको इरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है। ये केवल कशेरुकी प्राणियों में ही पाए जाते हैं। इनमें हीमोग्लोबिन नामक एक रंजक होता है, हीमोग्लोबिन नामक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है, टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ क्या है? पात्र निषेचन और फिर गर्भाशय में प्रतिरोपण। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आपके इस वीडियो का, जिस पदार्थ का निवेशी किसी जीवित में कर देने पर वह प्रतिरक्षियों के उत्पादन को प्रेरित करता है उसे क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। देखता हूं मैं इसका आंसर कौन देता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए है। इसी तरीके से हमारे एक हज़ार फिजिक्स बायो के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे और उसके बाद अगर समय रहेगा तो आगे के कुछ क्वेश्चन और मैं आपके लिए लेकर ज़रूर आऊँगा। अगर आप डेली मेरे वीडियोस को देखते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर किया करिए, कमेंट में अपनी बात ज़रूर बताया करिए और अगर मेरे चैनल पर अभी तक आप न्यू हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।